हेलो एव्रिवान मैं होड़ितो मिर्चल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज को वीडियो है वो इस बाड़े में है कि क्या है वो खाना जो तेजी से आपके मरदाना ताकत को बढ़ाएगा आपके टेस्टोस्ट को बूस्ट करेगा क्योंकि दवाई खाने से अच्छा है ना कि हम खाने पर फोकस करें और मैं जेस चीजों के बारे में बात करने वाली हुँ ना पहली बात बिल्कुल महेंगी नहीं है दूसरी बात इजी टो एविलेबल है कहीं भी कहीं से भी आप इसको ले सकते हो खरीद सकते हो तीसी बात व पहतरीन वीडियो वीडियो शॉर्ट होने वाली है बट इंफॉर्मेटिव होने वाली है दोस्तों तो अन तक देखना जरूरी है पसंद आये तो लाइक करो शेयर करो रहां सब्सक्राइब करना बिल्कुल मैं भूला चले फट फट बात करते हैं साथ ऐसे फूड के बारे में सबसे पहला पीनट मूंग फली आप बोल सकते हो यह कहां पर नहीं मिलता आप अली गली मौल लेके किसी भी जगह पहुंच जाओ हर दुकान पर यह आपको जरूर मिलता है वर्सटाइल होता है इसी टू यूज होता है कैसे भी कही भी किसी भी तरीके से आप इसको खा सकते हो मैंने पीनट के बारे में डिटेल्स में वीड़ो बनाई है कि यह कैसे मर्दों के लिए काम करता है पीनट में बहुत सारे ऐसे मिनरल्स और वाइटमिन इंग्रिएंस हैं जो में सेक्शल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है पर सबसे ज़ादा इसमें जो पाजाता है हो है जिंक इसके इलावा इसमें बहुत सारी ऐसे मिनरल्स और हेल्दी कंपाउंट्स होते हैं जो पुरुष्यों के शरी में तीसी से टेस्टरिशन को बूस्ट करता है इसको रोज खाने से आपकी शरी में डोपमाइन की मात्रा बरती है जबकि सेक्शल हेल्थ को बैटर ब कर सकते हैं अधरवाइस सभी खा सकते हैं खाली पेट नहीं बहुत का नम्मर टू और वह केला केले में आइरन जिंग पुटैसियम इसके लावा और भी बहुत सारी बहुत सारी वाइटमिन से भरपूर है केला केला एक अपनी आप में ही नाचरल सूपर फूर है जो आपके अनर्जी लेवल को बढ़ाता है और लॉंग टम में ये अपके टेस्टेस चरंड को तैजी से बूस्ट करता है तो इसलिए केला भरपूर का हो ये वर्सटाइल है इजी टू यूज है कही भी कही भी मिल जाता है और हेल्दी भी है डाइबिटिक फेशन वाले इसकी डेली खाना शुरू कर सकते हो moderate amount में अंडे में vitamin D और vitamin E की मात्रा काफी अच्छी है जो male body में sexual performance को बूस्ट करने मदद करता है और testosterone को 30 से increase करता है वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले में आपको एक product में बताना चाहूंगी अगर आपको जल्दी गिनने की समस्या है आप आपको बहुत ही जल्दी गिर जाता है बेक पे आप बिल्कुल भी लंबा नहीं टिक पाते हो ना आप खुद साटेस्वाइड हो पाते हो ना आप अपने female partner को साटेस्वाइड कर पाते हो तो आप जो स्टिक कैपसूल का इस्तिमाल कर सकते हो यह एक ऐसी आयरवेदिक सप् तो अगर आप इसका इस्तमाल करना चाते हो तो डेस्क्रिशन बॉस में आपको इसके लिंग मिल जागी आप चेक आउट कर सकते हो अदर्वाइड स्क्रिन पे जो नंबर है उस पे कॉल करके भी आप इसको और कर सकते हो चली आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ नंबर फ करें चली टेस्टरस्टोरन को बूस्ट करता है गालिक जो है इसमें अलिसिन नम का एक ऐसा कंपाउंड है जो मेल पार्टनर के सेक्ष्वल हेल्थ को प्रोबोट करता है उनके बॉड़ी में वस्कुलर सिस्टम को इंप्रूफ करता है जिससे एरेक्टर डिस्विंशन जैस इस और गजो ओसे अनार के बारें काफी सारी वीडियों से बताया है कि यह कितना ही होता है पुरोष आले पूसथा करने करता है। इससे पुरूशों के शरी में पुरूशों के शरी में पुरूशों के सेक्शुल हेल्थ को प्रोमोट करने में मदद करता है नमबर सिक्स वो है वाटर मेलेनी की तर्बूज तर्बूज के बारे में भी मैंने काफी सारी वीडियो से में कहा है कि sexual health को boost करना है तो तर्बूज जरूर खानी है इसमें भी काफी सारी ऐसी compounds होते हैं जो significantly testosterone को boost करने में मदद करता है गर्मी का season आ रहा है यह हमेशा ही available होता है बट गर्मी के टाइम पर आप इसको खाते हो पहली बात कि यह hydration maintain करता है दूसरी बात के sexual health को boost करता है तीसरी बात testosterone को boost करता है तो जरूर खाए And last but not the list is green and leafy vegetables जी हाँ, जो हरी पत्तीदार खास्तो से सब्जिया होती है इसमें वो potency होती है जो तीजी से आपके शरी में testosterone को boost करता है काफी लोग ऐसे होते हैं जो इसको neglect करते हैं इसको avoid करते हैं, इसकी importance को नहीं समझते हमीशा जो दिखती है वो सही नहीं होती हो सकता है कि यह टेस्टी ना हो, हो सकता है कि यह आपको इतना बहतरी ना दिखे बट यह आपके health के लिए बहुत ही बहतरी होता है तो कोई भी पत्तीदार सब्जिया हो, कोई हरी सब्जे से कि ब्रॉक्ली हो गया, केल हो गया या फिर मोरिंगा हो गया या फिर स्पीनच यानि की पानक हो गया यह बहुत ही हेल्दी होता है आपके लिए और या आपके टेस्टोशन को बूस्ट करने के साथ साथ अपके सेक्शल हेल्थ के लिए भी काफी अच्छा होता है क्योंकि हरी सबजियों में जो आईरन की मात्रा होती है वो अच्छी होती है वाइटमिन्स की मात्रा अच्छी होती है फाइवर की मात्रा अच्छी होती है जो आपके अलोवर हेल्थ के साथ सब्सक्राइब को भी प्रोमोट करता है दोस्तों अगर आप मुझसे सहमत हो अगर आपको लगता है कि हाँ मैंने एक अच्छी motivation मेल दे, so do subscribe, thank you, bye-bye.